गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर क्लास इलेवेंथ NCERT मैथ्स में। और आज हम करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर थ्री त्रिकोणमितीय फलन यानी कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की विविध प्रश्नावली। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन की ओर। क्वेश्चन नंबर वन जैसे आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है प्यारे बच्चों, यहाँ पे लिखा है सिद्ध कीजिए। सिद्ध कीजिए। क्वेश्चन नंबर वन है two cos pi by three dot यानी कि product cos nine pi by thirteen plus cos three pi by thirteen plus cos five pi upon thirteen equal to आपको क्या निकालना है, जीरो प्रूफ करना है। क्लियर है? अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको क्या लग रहा है, यहाँ पे है ये दोनों तो पहला और दूसरा जो फंक्शन हमारे पास ट्रिग्नोमेट्री वो तो प्रोडक्ट में है, ठीक है, यानी कि यहाँ पे डॉट है तो ये क्या होगा, प्रोडक्ट होगा। यहाँ पे क्या है, ये दोनों प्लस में। तो अगर यहाँ पे आप कुछ फॉर्मूला पुट करते हैं कि जिससे कुछ कॉमन आए, तो क्योंकि हमें लास्ट में निकालना क्या है, जीरो निकालना है, तो हम यहाँ पे एक फॉर्मूला इस्तेमाल कर सकते हैं cos C plus cos D का। क्या कर सकते हैं, cos C plus cos D का। तो cos C plus cos D प्यारे बच्चों क्या होगा, आपको पता है, यहाँ पे मैंने लिखा भी है लेकिन आपको याद होगा, cos C plus cos D होता है आपका two cos C plus D by two cos C minus D by two होता है। तो यहाँ पे लगा लीजिए ये सी है आपका और ये आपका डी होगा, ठीक है। इसको मैंने एज इट इज़ नोट कर लिया। अगली लाइन में two cos pi by thirteen गुणा यानी कि multiply cos nine pi by thirteen plus, यहाँ पे मैंने फॉर्मूला यूज़ कर लिया cos C plus cos D क्या होता है, जैसे यहाँ पे मैंने बताया आपको formula two cos C, C क्या है कंपेयर करो, तुलना करो, सी की जगह में three pi by thirteen plus D की जगह में five pi by thirteen by two, क्योंकि बाई टू भी है, into cos C minus D यानी three pi upon thirteen minus five pi upon thirteen आ जाएगा आपका बाई टू। अब यहाँ पे देखिएगा कि यहाँ पे हो जाएगा आपका two cos pi by thirteen dot cos nine pi by thirteen plus two cos, इनको एलसीएम लेंगे आप यानी कि लासा लेंगे तो थर्टीन तो इसके साथ नीचे आ जाएगा, क्योंकि दोनों का क्या है हर क्या है, इस भिन्न का और इस भिन्न का हर क्या है थर्टीन है, तो आपके पास थर्टीन तो नीचे आ जाएगा, टू के साथ मल्टीप्लाई में आ जाएगा, तो टू इंटू थर्टीन और यहाँ इनको हम ऐड कर लेंगे तो three pi plus five pi कितना हो जाएगा, एट पाई हो जाएगा, आठ पाई हो जाएगा। डॉट यहाँ पे क्या हो जाएगा थर्टीन, जैसे मैंने बोला सेम सेम है यानी कि हर जगह सेम है, तो हम इसके साथ डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर लेंगे। यहाँ पे लिखेंगे थ्री पाई में से फाइव पाई गए तो कितना होगा, तीन पाई में से पाँच पाई जब जाता है तो क्या बचेगा आपके पास, माइनस टू पाई, क्योंकि यह ऋण है तो माइनस टू पाई आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा ये कैंसिल आउट हो जाएगा, टू फोर जा एट और ये हो जाएगा आपका टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा प्यारे बच्चों यहाँ पे two cos pi by thirteen dot cos nine pi by thirteen plus two cos four pi. देखो यहाँ पे फोर पाई बच गया, four pi by Thirteen dot cos minus pi by thirteen. ठीक है, अगली लाइन में देखिएगा two cos pi by thirteen, ये तो एज इट इज़ मैं नोट कर रहा हूँ, आप कोई चेंज नहीं किया मैंने शुरू से लास्ट तक अभी तक। तो cos nine pi by thirteen plus two cos four pi by thirteen, और ये क्या कर दिया मैंने, देखो यहाँ पे जो माइनस था वो यहाँ से हट गया। क्यों क्यों हटा? क्योंकि आपको पता है कॉस माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है, ये आपको ट्रिग्नोमेट्री में पता है। ठीक है, कैसा होता है, कॉस माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है, यहाँ से माइनस साइन हट जाता है। तो वैसे ही मैंने यहाँ पे रूल लगा रखा कॉस माइनस थीटा, इसको थीटा ले लीजिए आप, तो क्या हो जाएगा आप कॉस थीटा, तो थीटा की जगह में क्या है पाई बाय थर्टीन, यानी कि अगर कॉस के साथ नेगेटिव में यहाँ पे तो हट जाएगा। क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे नेक्स्ट पेज में आप देख रहे हैं यहाँ पे two cos pi by thirteen को मैं कॉमन ले सकता हूँ। देखो two cos pi by thirteen यहाँ पे भी है, two cos pi by thirteen यहाँ पे भी, तो मैंने कॉमन ले लिया, अंदर बच जाएगा आपका cos nine pi by thirteen plus cos four pi by thirteen. यहाँ पे फिर दोबारा से फॉर्मूला लगा दिया cos C plus cos D, cos C plus cos D आपको मालूम है क्या होता है, two cos C plus D by two cos C minus D by two. तो यहाँ पे सी क्या है nine pi by thirteen plus four pi by thirteen, ठीक है, बाई टू हो जाएगा cos nine pi by thirteen minus four pi by thirteen. यहाँ पे देखिएगा प्यारे बच्चों two cos pi by thirteen, जैसे कि मैंने बोला आपसे कॉमन है, इसको सॉल्व कर लीजिए। यहाँ पे वही आपका, आपको पता है कि हर में क्या है, इस बिन के हर में थर्टीन है, इस बिन के हर में भी थर्टीन है, तो दोनों जब सेम होते हैं तो हम एक बार ही लिखते हैं उसे टू इंटू थर्टीन, टू नीचे वाला जो पहले से डिनोमिनेटर में है और उसके साथ थर्टीन का मल्टीप्लाई कर लिया, इनको ऐड कर लेते हैं जैसे मैंने यहाँ पे किया था। और यहाँ पे हो जाएगा आपका four nine pi plus four pi कितना, नाइन प्लस फोर कितना थर्टीन पाई हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, नाइन पाई में से फोर पाई गए तो यहाँ पे क्या बचेगा, फाइव पाई बच जाएगा। देखिएगा प्यारे बच्चों यहाँ से थर्टीन से थर्टीन क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तेरह से तेरह गया तो यहाँ पे बच जाएगा आपका two cos pi by two बचेगा dot cos five pi by twenty six. आपको पता है कि कॉस पाई बाय टू यानी कॉस नाइन्टी कितना होता है, कॉस नाइन्टी आपको पता है प्यारे बच्चों, कॉस नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। क्या होती है, जीरो। अगर आप यहाँ पे जीरो रख देंगे तो टू इंटू जीरो तो जीरो हो जाएगा, इंटू ये मैंने लिख रखा दोबारा से, लेकिन लिखने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि जब टू जीरो का मल्टीप्लाई किसी के साथ भी होता है तो क्या कर देता, सारा जीरो कर देता। तो आप देखेंगे यहाँ पे आपका जो आंसर आया वो आएगा आपका जीरो। तो यही आपको आर एच एस निकालना था, यही आपको प्रूफ करना था। तो होप कि आपको क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री है cos x plus cos y का whole square plus sine x minus sine y का होल स्क्वायर इक्वल टू आपको निकालना क्या है, प्रूफ करना है यानी सिद्ध करना है four cos square x plus y by two. तो सबसे पहले हम एल एच एस लिखेंगे यानी कि लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड में पूरा, पूरा क्वेश्चन मैंने नोट कर लिया। अब प्यारे बच्चों यहाँ पे भी हमने फॉर्मूला लगा लिया cos C plus cos D का, और यहाँ पे लगा लिया sine C minus sine D का। ये मैंने आपको जब फॉर्मूलों की लिस्ट लिखाई है तो सारे फॉर्मूले यहाँ पे लिखा रखे हैं, cos C plus cos D, sine C plus sine D, sine C minus sine D, cos C minus cos D, ये सारे फॉर्मूला अवेलेबल है वहाँ पे, तो आप उसको उस वीडियो को जरूर देखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे cos C plus cos D मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि मैंने कौन कौन से फार्मूला इस क्वेश्चन में यूज़ किए। तो पहला फार्मूला ये यूज़ किया है cos C plus cos D, जैसे मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में भी लिखा था आपको, ये फार्मूला लिखा रखा है। और ये sine C minus sine D क्या होता है, two cos C plus D by two ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा यहाँ पे dot sine C minus D bracket close. तो यहाँ पे पुट कर लीजिए आप, जैसे मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में किया था। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका टू कॉस, इसमें लगा रहा हूँ मैं, सी ए है डी ए है, तो क्या हो जाएगा two cos C plus D, तो सी क्या है यहाँ पे एक्स प्लस वाई हो जाएगा, डी की जगह में वाई आ जाएगा by two, cos C minus D यानी एक्स माइनस वाई का बाई टू का होल स्क्वायर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये स्क्वायर है बाहर से। यहाँ पे sine C minus sine D, ये हमने वैल्यूज पुट कर ली। नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा आपका फोर कॉस, ये यहाँ पे देखिए कि दोनों मल्टीप्लाई में है और यहाँ पे स्क्वायर है, तो मैं इनको अलग अलग स्क्वायर कर सकता हूँ। तो फोर यानी टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा cos square x plus y by two cos square x minus y by two, क्योंकि स्क्वायर दोनों का है तो मैं लगा सकता हूँ, अलग अलग लिख सकता हूँ। प्लस यहाँ पे भी मैंने वही किया, फोर टू टू जब फोर होता है यानी दो दूना चार होगा, स्क्वायर ये बाहर से स्क्वायर लगा रखा है तो दो दूना चार और अलग अलग लिख लिया स्क्वायर में, तो cos square x plus y by two sine square x minus y by two. अब देखिए बच्चों यहाँ पे four cos square x plus y by two मैं यहाँ पे कॉमन ले सकता हूँ, तो four cos square x by two मैंने कॉमन ले लिया, क्यों? क्योंकि ये चीज़ें और ये वाला जो टर्म है वो दोनों जगह यहाँ पे प्लस का साइन है तो कॉमन आ जा सकता है, और यहाँ पे अंदर क्या बचेगा आपका, ये बच जाएगा अंदर cos square x minus y by two plus ये बच जाएगा sine square x minus sine square x minus y by two. तो देखिएगा यहाँ पे एक आइडेंटिटी लग रही है, आइडेंटिटी आपको मालूम है कि sine square A plus cos square A, आप ये बच्चों टेंथ से पढ़ते पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। तो साइन स्क्वायर ए यानी कि जब एंगल सेम होते हैं, यानी ए ए या बी बी भी बोल सकते हैं, डी डी बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं आप। तो sine square A plus cos square A one सोचा हमने प्रूफ कर रखा है, या cos square theta plus sine square theta one होता है, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कुछ भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे आप कि एंगल क्या है इसका, एक्स माइनस वाई, यहाँ पे भी क्या है एक्स माइनस वाई, और ये बनेगा आपका साइन स्क्वायर ए, इसको कंपेयर करेंगे तो इसको ए मान लीजिए, ये आपका ए हो जाएगा। तो sine square A plus cos square A क्या होता है, वन हो जाएगा। तो ये वन हो गया, वन का मल्टीप्लाई इसके साथ होगा तो आपका आंसर आ जाएगा four cos square x plus y by two, यानी कि आपका ये आ गया आर एच एस, यानी कि इसको लिख सकते हैं प्रूफ्ड। तो होप कि आपको ये क्लियर हुआ होगा। Thank you, thank you so much प्यारे बच्चों।